आज हम लेक्चर में हमारे डिस्कस करेंगे McKenzie syndrome, ठीक है। हमारे पास McKenzie syndrome कौन कौन से हैं, ठीक है, और उनमें क्या क्या होता है। हमारे पास McKenzie syndrome में तीन तरह के सिंड्रोम्स आ जाती हैं, postural syndrome, dysfunction syndrome और डी अरेंजमेंट सिंड्रोम, ठीक है। अब हम इन जो से सिंड्रोम्स हैं इनमें क्या क्या डिस्कस करेंगे, इनकी डेफिनेशन क्या है, इनके कॉजेज़ क्या है और इनके इंटरवेंशंस क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे postural syndrome. Postural syndrome, ठीक है, McKenzie syndrome का फर्स्ट जो सा सिंड्रोम था वो हमारे पास है postural syndrome. Postural syndrome basically हमारे पास किन लोगों में होता है जो जिनकी एज हमारे पास थर्टी से कम होती है, ठीक है, less than thirty years old, ठीक है, जिनमें हमारे पास थर्टी ईयर्स से कम एज होगी उनमें हमारे पास क्या होता है, postural syndrome होता है, ठीक है। अब इसकी अगर डेफिनेशन देखें तो बाय डेफिनेशन हम इसको कैसे डिफाइन करते हैं, devoid of the restricted barriers, ठीक है। इसमें हमारे पास किसी किस्म के मतलब की कोई रिस्ट्रिक्टेड बैरियर्स नहीं होते, ठीक है। और जो हमारे पास सिम्टम्स अपेयर होते हैं वो कहाँ पे होते हैं, locally and usually adjacent to the spine, ठीक है, स्पाइन के जो से एडजेसेंट पे होते हैं, ठीक है, सिम्टम्स अपेयर। अब इन सिंपल वर्ड्स अगर हम बताएं कि postural syndrome होता क्या है, तो इसमें क्या होता है कि जैसे ही हमारे पास कोई स्टैटिक लोड होगा, ठीक है, स्पाइनल सेगमेंट के ऊपर, ठीक है, तो क्या होगा कि जो नॉर्मल टिश्यूज़ होते हैं उनकी मैकेनिकल डिफॉर्मेशन हो जाएगी, ठीक है। और जैसे ही हमारे पास मैकेनिकल डिफॉर्मेशन हो जाएगी नॉर्मल टिश्यू की, तो वो हमारे पास पेन कॉज करेगा, ठीक है। क्या होता है कि स्टैटिक लोड की वजह से हमारे पास जो है वो नॉर्मल टिश्यू की मैकेनिकल डिफॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है, और वो हमारे पास जो है ना वो पेन कॉज करेगा। अब जैसे ही हम लोड को रिलीज़ करेंगे, ठीक है, स्टैटिक लोड को रिलीज़ करेंगे, ठीक है, तो वो हमारे पास क्या कॉज करेगा, पेन डिसअपेयर्स, ठीक है, पेन हमारे पास जो है ना वो डिसअपेयर हो जाएगी, ठीक है। स्टैटिक लोड था तो पेन हो रही थी, लोड को रिलीज़ किया तो पेन डिसअपेयर्स हो गई, ठीक है। Load is equal to pain, unload is equal to no pain, ठीक है, कि हमने जैसे ही लोड था हमारे पास तो क्या हुआ, पेन हो रही थी, ठीक है, लेकिन जैसे ही हमने अनलोड किया तो हमारे पास जो है वो पेन ख़त्म हो गई है। अगर हम इसके अब कॉजेज़ डिस्कस करें, ठीक है, तो कॉजेज़ में हमारे पास क्या क्या आ जाते हैं। No pain by the movement, ठीक है, हमारे पास इसमें पेन जो है वो मूवमेंट करते हुए नहीं होती, ठीक है। कोई भी हम मूवमेंट परफॉर्म करेंगे postural syndrome में तो हमारे पास जो सी मूवमेंट है, मूवमेंट के साथ जो सी पेन है वो हमारे पास नहीं होगी, ठीक है। नो इन्फ्लामेशन, किसी किस्म की कोई इन्फ्लामेशन भी नहीं होती, ठीक है, और कांस्टेंट पेन भी नहीं होती, ठीक है। नो इम्पेयरमेंट, नो पैथोलॉजी, ठीक है, कोई इम्पेयरमेंट भी नहीं होती और कोई पैथोलॉजी भी नहीं होती, ठीक है। सिंपल इसका कॉज क्या है कि हमारे पास जो है जैसे ही स्टैटिक लोड होगा हमारे पास, ठीक है, at the end of the range, तो हमारे पास क्या होगा, पेन कॉज होगी, ठीक है। और जैसे ही हम जो है ना वो हमारे पास लोड रिलीज़ करेंगे, ठीक है, तो हमारे पास जो है ना वो पेन डिसअपेयर हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसके इंटरवेंशंस देखते हैं, तो इंटरवेंशंस में क्या आता है, कि correct the faulty arrange alignment, ठीक है। हमने जो अलाइनमेंट है, ठीक है, उसको हमने जो है ना वो करेक्ट करना है, ठीक है। जैसे हमारे सिटिंग में किस तरह से वो कोई पर्सन है, ठीक है, वो किस तरह से बैठ रहा है, वो किस तरह से खड़ा हो रहा है, ठीक है, उसका पोस्चर ठीक है कि नहीं, वो प्रॉपर पोस्चर में सो रहा है कि नहीं सो रहा है, ठीक है, उसकी वॉकिंग जो सा गेट है, ठीक है, वो बिल्कुल ठीक है कि या नहीं, ठीक है। तो उसके अलावा हम जो है ना इसकी आर्गोनॉमिक्स असेसमेंट भी करते हैं, ठीक है। आर्गोनॉमिक्स असेसमेंट में क्या होता है कि हमने उसका देखना होता है कि जिस चेयर पर वो बैठ रहा है, ठीक है, उसकी जो सी हाइट ठीक है कि नहीं, वो कंफर्टेबल है कि नहीं, ठीक है, या वो जिस तरह के मैट्रेस पे सो रहा है, ठीक है, वो कंफर्टेबल है कि नहीं कंफर्टेबल, ठीक है। तो इसमें हमारे पास आ जाएंगे आर्गोनॉमिक्स असेसमेंट, ठीक है। ये हमारे पास थी interventions of the postural syndrome, ठीक है। तो इन सिंपल वर्ड्स अगर हम postural syndrome को डिफाइन करें तो क्या कहेंगे कि postural syndrome बेसिकली हमारे पास क्या होता है इसमें कि जैसे ही हमारे पास स्टैटिक लोड आएगा तो हमारे पास पेन कॉज होगी, और जैसे ही हमारे पास हम जो है लोड को रिलीज़ करेंगे तो पेन ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। इसमें हमारे पास कोई पेन जो है वो मूवमेंट के साथ नहीं होती, कोई इन्फ्लेमेशन नहीं होती, कोई मतलब कि पेन जो है वो कॉन्स्टेंट भी नहीं रहती, ठीक है, और कोई इम्पेयरमेंट भी नहीं होती, कोई पैथोलॉजी नहीं होती। सिंपल इसका कॉज यही है कि हमारे पास स्टैटिक लोड जो है ना वो पेन कॉज करेगा, ठीक है। इन नेक्स्ट वीडियो में हम हमारा डिस्कस करेंगे next syndrome, that is the dysfunction syndrome.